हेलो बच्चों, let us read the question first. E. coli are used in production of. E. coli किसके प्रोडक्शन में यूज किया जाता है? राइफेम्पिसिन, एलएच, डाइसन और इंटरफेरॉन, ये हमें यहाँ पे बताना है। तो जो हम यहाँ पे की कंसेप्ट पढ़ेंगे वो होगा genetic, genetic engineering, genetic engineering. तो देखो अब यहाँ पे E. coli जेनेटिक इंजीनियरिंग में कैसे यूज होता है। जेनेटिक इंजीनियरिंग का मतलब बेसिकली क्या है कि हम कोई भी, अ, बायो कंपोनेंट जो है वो लैब में प्रोड्यूस कर रहे हैं with the help of lab tools, engineering tools. Genes को बेसिकली हम इंजीनियर कर रहे हैं, मतलब जीन्स जो है वो बॉडी के अंदर ना बन के वो लैब के अंदर हम लोग जीन्स को यूज करके कोई भी प्रोटीन बना रहे हैं या कोई भी बायो कंपोनेंट बना रहे हैं, बायो कंपोनेंट बना रहे हैं। तो इसी प्रोसीजर को हम बोलते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग। मतलब जीन्स जो है उनको इंजीनियर करना, उनमें कटिंग करके उनको कहीं डालना, कहीं इंसर्ट करना, उनका किसी भी जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसका यूज हो कि वो कोई प्रोटीन बनाए वहाँ पर जा करके, ऐसी मजे के लिए ना करना। जेनेटिक इंजीनियरिंग इस पूरे प्रोसीजर को बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल जब हमने इंसुलिन बनाया था तो इंसुलिन भी किसके अंदर बनाया गया था? ये बनाया गया था E. coli के अंदर। तो हमें ये एक कोई एक फंक्शनल लिविंग ऑर्गेनिज्म चाहिए होता है जिसकी मशीनरी को हम यूज़ करते हैं, हमारे मॉडिफाइड जीन्स जो है वो हम इसमें डालते हैं इस लिविंग ऑर्गेनिज्म में। ये क्या करते हैं, अपनी मशीनरी यूज़ करके हमें हमारा डिजायर्ड प्रोडक्ट दैट इज वो प्रोटीन हमें बना करके देता है जो हमें चाहिए होता है, जो कि यहाँ पर था इंसुलिन। ठीक है, तो ये पूरा प्रोसेस होता है जेनेटिक इंजीनियरिंग का। अब बात करते हैं E. coli और किसके प्रोडक्शन में यूज होता है, तो ऑप्शंस के थ्रू जाएँगे। सबसे पहला ऑप्शन है राइफेम्पिसिन। तो ये टीबी को क्योर करने में यूज किया जाता है एंड ये, अ, नेचुरली बनता है एक बैक्टीरिया के अंदर। The bacteria's name is अमाइको, अमाइकोलेटोप्सिस, अमाइकोलेटोप्सिस, माइकोलेटोप्सिस राइफेमिसिनिका। तो इस, इस बैक्टीरिया के थ्रू ये खुद ही बनता है, नेचुरली बनता है, तो हम इंजीनियर करके क्यों बनाएँगे फिर, तो ए इनकरेक्ट हो जाएगा। देन बी में आता है एल एच, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, ये कौन रिलीज करता है? ये हमारा पिट्यूटरी, पिट्यूटरी ग्लैंड रिलीज करता है। तो जो नेचुरली बन रहा है अगेन फिर उसमें E. coli का क्या पार्ट है, तो ये भी इनकरेक्ट हो जाएगा। देन सी है एक्डाइसन। एक्डाइसन जो होता है ये प्रोथोरेसिक ग्लैंड, प्रोथोरेसिक ग्लैंड है, ग्लैंड इन इंसेक्ट्स, इधर बनता है ये, और, अ, वहाँ से हम लोग एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। लास्ट ऑप्शन आता है डी ऑप्शन, इंटरफेरॉन्स। तो इंटरफेरॉन्स क्या होते हैं? बेसिकली वो सिग्नल पेप्टाइड्स होते हैं। सिग्नल पेप्टाइड है तो ये क्या काम करते हैं? सिग्नलिंग का। सिग्नल करके क्या बताते हैं? ये उन सेल्स में, अ, पाए जाते हैं जो जिनके अंदर कोई भी इन्फेक्शन हो रखा होता है, कोई भी इन्फेक्टेड सेल्स होता है। ये इन्फेक्टेड सेल्स जो होते हैं यूजुअली वायरस की वजह से या कोई और पैथोजन जो होता है उसकी वजह से इनके अंदर इन्फेक्शन आ जाता है। तो ये जो इन्फेक्टेड सेल्स होती है सिग्नल करते हैं बाकी सेल्स को, जो बचे हुए सेल्स हैं, सराउंडिंग सेल्स है, कि मेरे को तो इन्फेक्शन हो गया है बट तुम खुद को सेव करो, देयर इज अ पैथोजन या फिर वायरस जो कि मुझे इन्फेक्ट कर रहा है, तो तुम खुद को बचाओ। तो ये बेसिकली प्रोटेक्शन के लिए, बाकी सेल्स की प्रोटेक्शन के लिए रिलीज किया जाता है। अब इंटरफेरॉन पर बहुत ज़्यादा रिसर्च चल रही है क्योंकि जो हमारी सेल है वो इतना ज़्यादा अमाउंट में इंटरफेरॉन जो है वो रिलीज़ नहीं कर पाती, बट अगर ज़्यादा अमाउंट में रिलीज़ हुआ तो हमारी सेल्स जो है वो खुद को ज़्यादा अच्छे से प्रोटेक्ट कर पाएंगी। तो ये इंटरफेरॉन्स जो है ना, इनको लैब में कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है आजकल, लैब में कंस्ट्रक्ट किया जाता है ताकि कोई भी वायरस या पैथोजन से हमारी जो सेल्स हैं वो बच पाएँ। लैब में अब कंस्ट्रक्ट किया जाता है तो हमें कोई ना कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म चाहिए एज अ होस्ट उसकी मशीनरी को यूज़ करने के लिए। तो हम इधर किसको यूज़ करते हैं, हम E. coli का यहाँ पे यूज़ करते हैं इंटरफेरॉन्स को बनाने के लिए, सिग्नल पेप्टाइड्स को बनाने के लिए। ये सिग्नल पेप्टाइड्स आजकल कैंसर की जो रिसर्च है ना उसमें भी यूज़ किए जा रहे हैं इंटरफेरॉन्स। तो इसलिए यहाँ पर जो राइट आंसर है वो जाएगा option D. I hope you understood well. Best of luck and thank you.